नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। आज हम इस हथेली का एक आंशिक विश्लेषण करने जा रहे हैं संपन्नता के बारे में, महाकरोड़पति बनने के मामले में। मस्तक रेखा और जीवन रेखा के बीच में कुछ संयोग बनते हैं, उभरते हैं, जो इशारा करते हैं कि जातक बहुत अमीर बन सकता है। कैसे, आइए करते हैं विश्लेषण। सबसे पहले देखिए, ये आपकी मस्तक रेखा, यदि यह स्पष्ट है, पतली है, निर्दोष है, लंबी है, तो ये दिखा रही है कि जातक के अंदर ज्ञान धारण करने की क्षमता कितनी है। तो यहाँ क्षमता शानदार, जातक ज्ञानी। इसके नीचे आइए, ये आपकी जीवन रेखा पतली, स्पष्ट, निर्दोष, लंबी, यह जीवन का प्रतिबिंब है। जिंदगी में होने वाले संघर्ष, सफलता, असफलता, अनुकूलता, प्रतिकूलता, जो भी है उसका स्पष्ट इशारा मिलता है हमें जीवन रेखा पर। ऐसे में मस्तक रेखा और जीवन रेखा के बीच में जो ये क्षेत्र है ना, हथेली का मध्य भाग, यह है राहु का मैदान, राहु पर्वत। यदि यह दबा हुआ है बीच से, मध्य से, तो राहु पीड़ित। अगर उभरा हुआ है ज़्यादा तो राहु पीड़ित, आपको अनुकूल प्रभाव नहीं देगा। यदि यह समतल है, फ्लैट, तो आपका राहु सुविकसित। अब आपको देगा ये इंटेलिजेंस, कंसंट्रेशन, सडननेस, और धन भी इसके पास होता है। सफलता में धन का विशेष महत्व, बड़ा ही मेटरलिस्टिक ईरा है।
तो अगर हमारा राहु पर्वत अच्छा तो 20 से 35 के बीच हमको अपार सफलता मिलेगी। उसके कुछ योग संयोग उभरते हैं। यदि मस्तक रेखा और जीवन रेखा के बीच में आपको कोई स्क्वायर मिलता है, स्क्वायर रक्षा कवच का काम करता है, कोई प्रतिकूलता होती है उससे बचाता है। ऐसा जातक ईमानदारी को अप्रिसिएट करता है, खुद भी ईमानदार होता है और संपन्नता के मामले में खूब तरक्की करता है, खूब धन कमाता है। और आगे देखिए, यदि आपकी मस्तक रेखा और जीवन रेखा के बीच यानी राहु पर्वत पर कोई ट्रायंगल बना हुआ है, जो जितने ज़्यादा ट्रायंगल उतनी ज़्यादा प्रबल संभावना आपके धनवान बनने की। ट्रायंगल को, त्रिभुज को palmistry में बहुत ही शुभ माना जाता है। जिस पर्वत पर उभरता है उससे संबंधित गुणों की वृद्धि कर देगा। तो राहु के पास क्या है? इंटेलिजेंस, कंसंट्रेशन, सडननेस और पैसा भी। तो जातक की जिंदगी में खूब धन आता है यदि जीवन रेखा और मस्तक रेखा के बीच में ट्रायंगल बना हो। और आगे चलिए, जीवन रेखा पर यदि छोटे-छोटे ऑफशूट निकल रहे हों तो यह है बहुत ही शुभ। जितने ज़्यादा ऑफशूट उतनी ज़्यादा संभावना जातक के धनवान बनने की। हर ऑफशूट इशारा करता है कि जातक की जिंदगी में एक शुभ अवसर आएगा धन कमाने का। ऐसे में जितने भी ऑफशूट, चाहे वो वन एम एम का है बहुत छोटा, चाहे बड़ा हो, वो आपको विशेष अवसर दे रहा है धन कमाने का। अब मान लीजिए एक ऑफशूट निकला और आक्रमक मंगल से एक राहु रेखा उठी, उसने आपकी लाइफ अनुकाटा और जाके मिल गई आपके ऑफशूट में। अब यहाँ पर एक ट्रायंगल बन गया।
तो जीवन रेखा पर जब भी ट्रायंगल बनता है ना, बहुत ही शुभ होता है। जिस आयुष्मान में बना है, उस आयुष्मान में जातक विशेष तरक्की करता है, खूब संपन्नता कमाता है, संपत्ति भी बनाता है। जितने ज़्यादा ट्रायंगल, उतनी ज़्यादा प्रबल संभावना जातक के महाधनवान बनने की। एक संभावना और बनती है कि आपका ऑफशूट मध्य अवस्था के बाद निकल रहा हो, जैसे यहाँ निकल रहा है, ऐसे में शुक्र की एक प्रभाव रेखा आए और जीवन रेखा को काटते हुए ऑफशूट में मिल जाए। अभी यहाँ पर बड़ा ट्रायंगल, ये ट्रायंगल भी बहुत शुभ इशारा कर रहा है कि जातक की ज़िंदगी में कोई प्रेम आ सकता है, कोई दोस्त आ सकता है जो उसके भाग्य उदय का कारक बनेगा। जिस आयुष्मान में यह रेखा उभर रही है, शुक्र की प्रवाहक रेखा, यह समय बहुत ही शुभ, जातक की भाग्योन्नति होगी, वह खूब धन कमाएगा, खूब संपत्ति इकट्ठी करेगा और खूब धनवान बनेगा। प्रबल संभावना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू, शुक्रिया।